आज हम बहुत ही गजब के टेस्ट वाले मसाला बैंगन बनाने वाले हैं। इसे बनाने का तरीका इतना सिंपल है कि कोई भी इसे आसानी से बना सकता है और खाने में ये बहुत लाजवाब बनकर तैयार हुई है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। मसाला बैंगन बनाने के लिए मैंने यहाँ 250 ग्राम छोटे वाले बैंगन लिए हैं। बैंगन को हमने अच्छे से धो लिया है। तो सबसे पहले हम बैंगन के जो कांटे हैं उन्हें हटा देंगे और इसका जो डंठल है वो बहुत बड़ा है, हम उसे भी थोड़ा सा तोड़ देंगे। और अब हम बैंगन पर कट लगाएंगे। अच्छे से चेक कर लीजिए कि इसमें कोई कीड़े वगैरह तो नहीं है और तुरंत पानी में डाल दीजिए। तो इसी तरह से हम सारे बैंगन कट करके तैयार कर लेंगे। बैंगन को काटते ही तुरंत पानी में डालना है, वरना बैंगन बहुत ही जल्दी काले हो जाते हैं। ये देखिए, एकदम क्लीन बैंगन है। हमने सारे बैंगन को काट कर पानी में रख दिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें चार पाँच चम्मच तेल डाल दीजिए। अब हम सारे बैंगन तेल में डाल देंगे। मैंने बैंगन को पानी से निकालकर अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया था। यदि आप गीले बैंगन तेल में डाल देंगे तो तेल के छींटे उड़ सकते हैं। अब हम बैंगन को मीडियम फ्लेम पर पाँच छः मिनट के लिए फ्राई करेंगे। बस पाँच छः मिनट से ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो मैं इसे कंटिन्यू चलाते हुए फ्राई कर रही हूँ। तो ये देखिए, जैसे ही बैंगन थोड़ा-थोड़ा फ्राई होने लगता है, इसका कलर चेंज होने लग जाएगा। और हमें बैंगन को फ्राई करते हुए अभी पूरे पाँच छः मिनट हो गए हैं। तो अब हम बैंगन को अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। बैंगन थोड़े बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। तो ये हमारे बैंगन फ्राई होकर तैयार है। अब हम मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए मिक्सर जार में मैंने दो टेबलस्पून मूंगफली ली है। मूंगफली को मैंने अच्छे से भून लिया था और फिर उसके छिलके हटा दिए थे। अब हमने यहाँ आधा टेबलस्पून धनिया के बीज लिए हैं, एक छोटा चम्मच जीरा, सात से आठ लहसुन की कलियाँ ली हैं, ये छोटी वाली लहसुन कलियाँ हैं, आधा इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और डेढ़ छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया है। अब हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। ज़रूरत रहे तो और पानी डाल लीजिएगा। और ये लीजिए, हमारा मसाला पेस्ट बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम सब्जी बनाते हैं। तो सब्जी बनाने के लिए गरम तेल में एक छोटा चम्मच जीरा डाल दीजिए, अच्छे से चटकने दीजिए। अब हमने यहाँ दो प्याज को बारीक काट कर ले लिया है। प्याज को हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सॉफ्ट होने तक फ्राई करेंगे। तो ये लीजिए, प्याज हमारे बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें ये मसाला वाला पेस्ट डाल देंगे। आप एक बार इस तरह से मसाला बैंगन बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। मैंने दो टेबलस्पून पानी भी डाल दिया है।
अब हमें इस मसाले को तब तक पकाना है जब तक कि इनके किनारों से तेल अलग नहीं हो जाता है। तो मैं मीडियम टू हाई फ्लेम करके इसे कंटिन्यू चलाते हुए पका रही हूँ, जिससे ये मसाला जल्दी से पक जाएगा। ये देखिए, मसालों में से तेल अलग होने लगा है और इसमें धीरे-धीरे जालियाँ बनने लगी हैं। एक दो मिनट और भून लेते हैं इसे। और अब देखिए हमारा मसाला बहुत अच्छे से भून गया है और बहुत अच्छे से इसमें जाली बन चुकी है। तो मसाले को अच्छे से भुनना है तभी सब्जी स्वादिष्ट बनेगी, इसमें कच्चापन बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। और अब हमने यहाँ एक बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है, साथ ही दो हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई। हरी मिर्च आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और साथ ही हम इसमें पूरी सब्जी के हिसाब से नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल दीजिएगा। और अब हमें टमाटर को सॉफ्ट होने तक पकाना है, तो तीन चार मिनट में टमाटर बहुत बढ़िया से सॉफ्ट हो जाएंगे। और ये लीजिए, हमारे टमाटर भी एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं। मसाला हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। तो पहले मैं एक कप के करीब गर्म पानी डाल रही हूँ। पानी थोड़ा अच्छे से डाल दीजिएगा क्योंकि अभी हम इसमें बैंगन भी पकाएंगे। अच्छे से इसे मिक्स करके देख लीजिए आपको कितने पानी की और ज़रूरत है, लेकिन पानी गर्म ही इस्तेमाल कीजिएगा। अभी मुझे ये गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें आधा कप के करीब पानी और डाल देती हूँ। पानी में अच्छे से उबाल आने लगा है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे और तीन चौथाई छोटा चम्मच के करीब मैंने गरम मसाला लिया है। इन दोनों को हम अच्छे से पानी में मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें ये फ्राई किए हुए बैंगन डाल देंगे। बैंगन को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर दीजिए और बस अब हमें बैंगन को सॉफ्ट होने तक पकाना है। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर दीजिए और बीच-बीच में इसे चलाते रहिए। करीबन पंद्रह से बीस मिनट का समय लग जाएगा। अभी हमें बैंगन को पकाते हुए लगभग लगभग चार पाँच मिनट हुआ है, तो मैं इसे बीच में चला देती हूँ और फिर से हम इसे ढक देते हैं। तो इसी तरह से आप तीन चार मिनट के बाद इसे चेक कर लीजिएगा। अभी हमें बैंगन को पकाते हुए पूरे अठारह उन्नीस मिनट के लगभग हो गए हैं और बैंगन हमारे एकदम बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं और हमारी ग्रेवी भी देखने में बहुत ही बढ़िया दिख रही है। तो बस अब हम इसमें लगभग आधा छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर डाल देंगे। इससे baingan masala बहुत ही टेस्टी बन जाएगा। अब हम सब्जी को खुले में बस एक मिनट के लिए और पकाएंगे और ये हमारी baingan masala बनकर बिल्कुल तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी दिख रही है और फ्रेंड्स यकीन मानिए ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आप ये रेसिपी ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट करके बताइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।